तो नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल The Success में। तो दोस्तों आज है 26 june हो गया ना, आज 26 june और ये इंटरव्यू है 25 का और कल इनका 3 बजे इंटरव्यू था, मीन सेकंड शिफ्ट में इंटरव्यू था। तो ये जिनका इंटरव्यू था ये मेरे कलीग ही हैं, हम लोगों ने साथ ही तैयारी करी है और बहुत ही शानदार इनका इंटरव्यू गया। तो अग्रिम शुभकामनाएं भी मैं देना चाहूँगी इनको। नाम अभी रिवील नहीं करेंगे क्योंकि सबकी अपनी अपनी प्राइवेसी होती है, तो नाम बाद में जब सब लोग आर ए एस बन जाएंगे उसके बाद में रिवील करेंगे, कभी आप सबको मिलवाएंगे कि कौन हम में से बन पाता है कौन नहीं बन पाता है। बट आज इनका इंटरव्यू देख लेते हैं। बहुत ही मतलब इनकी ये जो पर्सन है बहुत ही अच्छी शैक्षिक योग्यता भी है इनकी और इनका जवाब देने का जो तरीका है बिल्कुल ही धैर्य के साथ और बहुत ही अच्छे तरीके से जवाब देते हैं भाई। तो बहुत अच्छा इंटरव्यू इनका गया था। तो देख लेते हैं दोस्तों, सबसे पहले तो बोर्ड था इनका, राजकुमारी गुर्जर मैडम का बोर्ड था। टाइम था 3 बजे इनका इंटरव्यू था। राजकुमारी मैडम ने सबसे पहले वही सेम सवाल जो इंट्रोडक्टरी के रूप में सबसे पूछे जा रहे हैं, टेंथ कहाँ से की, ट्वेल्थ कहाँ से की, बीए कहाँ से की, एमए कहाँ से की, फिर अब तक आपने कौन से एग्ज़ाम दिए हैं, ये इनसे पूछा गया। और हाइट बढ़ाने के लिए कौन-कौन से आसन और योग करने चाहिए थे। ये जो भाई हैं इनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी कि आ, इनको भी यही था कि एमए के बाद में क्या किया। मेरे भी यही सेम प्रॉब्लम थी, लेकिन मुझे तो चलो लास्ट में जॉब मिल गई थी, बट ये अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं, आईएएस की ही प्रिपरेशन कर रहे थे। लेकिन इनके एक दिक्कत थी, ये एमए दूसरे सब्जेक्ट से कर रहे हैं और आईएएस की प्रिपरेशन दूसरे सब्जेक्ट से कर रहे हैं। तो ये इनके था कि अगर मैं आईएएस की प्रिपरेशन बताता हूँ तो मेरे सब्जेक्ट उससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और मैं एमए बताता हूँ तो एमए वाले से डीप क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लास्ट में हमने तय किया कि आपको एमए ही बताना चाहिए और एमए का जो इनका सब्जेक्ट था पॉलिटिकल, वो आपको तैयार करना चाहिए। तो टाइम हमें अच्छा खासा मिल गया था इंटरव्यू के लिए, तो इन्होंने फिर पॉलिटिकल साइंस ही तैयार किया। बाकी इनकी जो तैयारी थी ग्रेजुएशन के बाद भी वो आईएएस की कर रहे थे हिंदी से, तो फिर इन्होंने हिंदी को अवॉइड किया क्योंकि फिर दो दो सब्जेक्टों से डीप क्वेश्चन मतलब नहीं फेस कर पाता है पर्सन। तो दोस्तों इसलिए दोस्तों इनमें एमए के बाद में अब थोड़ा सा डिफरेंस हो गया था चार पाँच तीन चार सालों का। तो इनसे पूछा गया कि अब तक आपने कौन सा एग्जाम्पल दिया है, और ये हमेशा हर एक मॉक में बड़े ईमानदारी के साथ जवाब देते थे कि सर मैंने ये एग्ज़ाम दिए हैं और इन इन एग्ज़ामों में मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो दोस्तों इन्होंने एसआई का भी दिया था और उसमें ये पास भी हुए थे, लेकिन मैं फिज़िकल में शायद इनकी हाइट कम थी, इसकी वजह से रह गए थे। तो इनकी हॉबी है योग, तो इसलिए फिर इनसे नेक्स्ट क्वेश्चन यही पूछा गया कि हाइट बढ़ाने के लिए कौन से आसन और योग होते हैं। मतलब जब इनसे पूछा गया कि इससे पहले कौन से एग्जाम्पल दिए हैं, और ये हमेशा साफ बोल भी रहे थे कि जब अगर मुझसे डिफरेंस पूछेंगे तो मैं साफ बता दूंगा कि मैडम मैं अभी तक ये एग्ज़ाम दिए हैं, इसी इस स्तर तक पहुंचा हूं और अभी तक फाइनल सिलेक्शन मेरा नहीं हो पाया है। तो बिल्कुल ऐसा ही इनसे पूछा गया जैसा एक्सपेक्ट कर रहे थे, और इन्होंने बता भी दिया था कि भाई एसआई का एग्ज़ाम दिया था लेकिन फिजिकल नहीं हो पाया। तो फिर क्योंकि हॉबी योग थी तो फिर इनसे पूछा गया कि हाइट बढ़ाने के लिए कौन सा योग करना चाहिए, है ना। ये सब तो चेयरमैन ने पूछ लिया, मतलब राजकुमारी मैडम ने पूछ लिया। फिर हम बात करते हैं मेंबर्स की तरफ चलते हैं। मेंबर फर्स्ट, because ये पाली से बिलोंग करते हैं तो पाली से जोधपुर कौन सा हाईवे जाता है, ये क्वेश्चन इनसे पूछा गया कि पाली से जोधपुर की तरफ अगर जाएं तो कौन सा हाईवे जाता है। पॉलिटिकल साइंस के कौन से क्वेश्चन पूछे हैं, I replied sir constitution से, because इनका कॉन्स्टिट्यूशन बहुत अच्छा है, क्योंकि एमए में हम विचारक वगैरह पढ़ते हैं लेकिन उसके बाद में हम जब सिविल सर्विसेज की तैयारी करने लगते हैं तो विचारक हमारे इतने काम नहीं आते हैं, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन काम आता है। कॉन्स्टिट्यूशन इनका बहुत अच्छा था लेकिन विचारक वगैरह पोर्शन इतना अच्छा नहीं था, तो इनको डर भी हमेशा वही लगता था कि मुझसे विचारकों में से बहुत ज़्यादा डीप ना जाए। तो इनसे पूछा कि भाई पॉलिटिकल साइंस में से कौन सा क्वेश्चन कौन से पार्ट से पूछे, तो इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन का नाम ले दिया। तो अब तक कितने संविधान संशोधन हो चुके हैं ये इनसे पूछा गया, और पहला संविधान संशोधन क्या था विस्तार से बताओ, और फिर इनको वेरी गुड बोला। मुझे पता है ये सब क्वेश्चन इनको बहुत अच्छे से आते हैं और इन्होंने बहुत अच्छे से रिप्लाई भी दिया होगा, तो फिर इनको वेरी गुड दिया गया। फिर जिस क्वेश्चन का थोड़ा सा इनको डर लगता था, राजनीति में कौन से विचारक अच्छे लगते हैं, बट मुझे इतने दिन में तो इन्होंने तैयार कर लिया था ये सब, तो इन्होंने बता दिया नाम। अच्छा, गांधी जी से प्रभावित हो, क्यों प्रभावित हो, और फिर इनसे राजस्थान में कोई कहावत पूछी कि राजस्थान में कोई कहावत बताइए, ठीक है। फिर मेंबर सेकंड की तरफ चलते हैं। मेंबर सेकंड ने इनसे पूछा संयुक्त राष्ट्र के बारे में बताइए, मतलब यूएन के बारे में कुछ बताइए। फिर जब इन्होंने यूएन के बारे में बताया होगा तो फिर पूछा गया यूएन के दो एजेंसियां बताइए, तो यूएन की दो एजेंसी जिनसे पूछी गई। फिर यूनेस्को के बारे में पूछ लिया गया। तो देखिए दोस्तों, यूएन तो हम पढ़ के ही जाते हैं, इंटरव्यू देने जा रहे हैं, तो यूएन और यूएन के जो सुरक्षा परिषद वगैरह है, महासभा है, ये पांच अंग जो यूएन के हैं, सामाजिक आर्थिक परिषद हो गया, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय हो गया, ये पांच अंग हम यूएन के पढ़ के जाते हैं। अब पांच अंकों में से दोस्तों जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में भारत के कितने बार न्यायाधीश जा चुके हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की अवधि क्या होती है, कितने वर्ष तक काम करता है, राजस्थान का भी कोई न्यायाधीश गया है क्या, एक तो ये क्वेश्चन। दूसरा कि सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य होते हैं, कितने अभी अस्थायी सदस्य हैं, महासभा में कितने हैं, यूएन का सबसे सॉलिड अंक अंग कौन सा है सबसे ज़्यादा, है ना, वीटो किन किन के पास है, सुरक्षा परिषद के पास में क्या शक्तियां हैं, यूएनओ में क्या पावर है और यूएनओ में क्या कमियां हैं, क्यू डब्ल्यू, और इसके साथ ही यूएनओ की जो एजेंसियां हैं लाइक डब्ल्यू एच ओ हो गया, डब्ल्यू टी ओ हो गया, ये सारी एजेंसियां जो मोटी मोटी हैं, जिसे एक तो अभी अवार्ड भी मिला था। अच्छा ये बताइए चलिए कि नोबेल पुरस्कार कौन सी अब की बार की यूएन की किसी संस्था को, एजेंसी को मिला है, तो वो कौन सी को मिला है ये बताइएगा। इस बार का नोबेल प्राइज़ 2020 किसे मिला था, है ना, शांति का नोबेल मिला था उन्हें, तो वह कौन सी संस्था थी, है ना। तो पाँच दस मोटी मोटी संस्थाएं हैं, उनके बारे में हमें जानकारी रखनी चाहिए। तो दोस्तों ये तो हो गई यूएन के बारे में। अब यूएन का नाम सुनते ही दोस्तों यूनेस्को और यूनिसेफ ऑटोमेटिक दिमाग में आती हैं। अगर हम इंटरव्यू में बैठे हैं तो यूएन कंप्लीट करने के बाद में यूएन, यूनेस्को, यूनिसेफ पे आएंगे ही आएंगे। तो इनके फुल फॉर्म और इनके थोड़े से कार्य की मतलब ये क्या काम करती है, है ना, ये हमें थोड़ा सा इनके बारे में पता होना। इनकी स्थापना वगैरह का एग्जैक्ट टाइम नहीं पता हो कोई बात नहीं है, लेकिन इनकी फुल फॉर्म और यूनिसेफ की फुल फॉर्म बहुत पूछते हैं, प्री में भी बहुत पूछते हैं, और इनके क्या कार्य है, किस लिए संस्थाएं बनाई गई हैं, है ना। और सुरक्षा परिषद में भारत को सदस्यता मिली या नहीं मिली, क्यों नहीं मिली, क्या भारत को मिलनी चाहिए, ये सारे टॉपिक्स हमने भी तैयार किए थे। इसलिए मैं बोलती हूँ कि यूनेस्को, यूएन की जब बात आती है तो ये जो टॉपिक्स मैंने यहाँ पे डिस्कस किए हैं वो आप थोड़े से प्रिपेयर करके जाना, क्योंकि इनसे अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हाल ही में यूएन का कोई प्रस्ताव आया है क्या, ये इनसे पूछा गया। तो I said China वाला, तो it was wrong, तो इन्होंने सॉरी बोल दिया। दोस्तों अगर नहीं आ रहा हो तो हमें टप्पे मारने का कोई मतलब है नहीं कि यूएन का कोई प्रस्ताव हमने भी नहीं पढ़ा, हम करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं। कोई आया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कौन से लेटेस्ट प्रस्ताव के बात ये लोग कर रहे थे, और ठीक है, ताकि आने वाले बच्चे जो हैं भविष्य में जिनका इंटरव्यू है उनको थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी मिल जाए। और पॉलिटिकल साइंस के क्वेश्चन भी इनसे पूछे गए कि मतलब अपने सब्जेक्ट से कुछ कुछ क्वेश्चन इनसे पूछे गए। फिर मेंबर थर्ड ने पूछा एंटोनियो ग्रामशी के बारे में बताइए, है ना, कि एंटोनियो ग्रामशी कौन है, तो इन्होंने इसके बारे में भी सॉरी सर बोल दिया। ठीक है, कोई बात नहीं है, नहीं आ रहा है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छे से सॉरी कहकर हम अगले क्वेश्चन पे शिफ्ट हो सकते हैं। फिर देखिए बिल्कुल ही टॉपिक चेंज हो गया सॉरी सर बोलने के पश्चात एमए में कितने परसेंट बने थे, तो इनके जो भी बने, फिर कहा अच्छा है। फिर एमए के कुछ विचारक होब्स, लोक, रूसो, ये इन्होंने तैयार किए थे इतने, तो इनके बारे में कुछ पूछा गया, क्योंकि पूछते हैं दोस्तों होब्स, लोक, रूसो के बारे में, कौटिल्य के बारे में, है ना, ये थोड़े से तो पूछते हैं वो लोग, तो ये इनके बारे में पूछा गया। फिर स्वतंत्रता क्या है, राजनीतिक स्वतंत्रता और संयम क्या होता है, प्रधानमंत्री की जम्मू कश्मीर के नेताओं के साथ बैठक का विषय क्या है, जो अभी लेटेस्ट बैठक हुई है, हमने अपने करंट अफेयर्स में भी डिस्कस की थी, तो ये भी यहाँ पूछी गई। इसमें शामिल जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्रियों के नाम बताइए कि इससे पहले इस बैठक में कौन-कौन से मुख्यमंत्री शामिल हो चुके हैं। तो दोस्तों इनका तो इन्हें बहुत ज़्यादा नॉलेज है, आप इनसे राजस्थान सॉरी भारत के सारे प्रधानमंत्रियों के नाम भी इन भैया से पूछोगे, इनको सारे मतलब एग्जैक्ट याद है डेट टू डेट। मुझे तो मतलब इतने नहीं याद रहते, लाइन टू मतलब किसके बाद में कौन था इन्हें सारे याद थे, राजस्थान के सीएम कौन-कौन है सारे याद थे। तो ये वाला क्वेश्चन आई मुझे पता है इन्होंने बहुत सही से जवाब दिया होगा, तो इसमें भी इनको फिर गुड बोला गया। और इसके अलावा फिर लास्ट में फिर राजकुमारी मैडम के पास में जैसे टर्न आता है तो उन्होंने पूछा राजस्थान में फ्लोराइड की समस्या के बारे में बताइए, है ना, जो हमारे फ्लोराइड की समस्या है। राजा जोधपुर की सांस्कृतिक विशेषताएं बताइए, because दोस्तों ये पाली डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं और पाली मारवाड़ का ही हिस्सा माना जाता है, है ना। तो जोधपुर के बारे में इनसे पूछ रहे हैं। और जल जीवन मिशन, मैंने कई बार आपको पहले भी बोला है कि अगर आपने जल जीवन मिशन नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ पढ़ लीजिए, क्योंकि जल जीवन मिशन इस बार बोर्ड इंटरव्यूअर के पता नहीं क्यों फेवरेट है, तो थोड़ा सा आप देख के जाना है। एक दो क्वेश्चन सोर्स हैं जो इनको याद नहीं आ रहे हैं। साक्षात्कार का माहौल बहुत अच्छा, एज ए फैमिलियर सारे सदस्य बहुत अच्छे से हमसे बात कर रहे थे। होप फॉर द बेस्ट, तो होप फॉर द बेस्ट आपको भी मतलब अच्छा ही जाएगा आपका इंटरव्यू, और हम दुआ करते हैं कि बहुत अच्छी रैंक के साथ में आप सिलेक्शन पाइए और भविष्य में हम एक ऑफिसर्स के रूप में आपको देखते हैं। बाकी ऑल द बेस्ट गाइस, जिन लोगों का इंटरव्यू आगे होने वाला है, आज है कल है, उनको भी अच्छे से इंटरव्यू दे के आना। और आई होप कि वीडियोस आपकी तैयारी में मदद कर रहे होंगे, अगर कर रहे हों तो लाइक कर देना चैनल को। और हाँ, कमेंट्स थे कि मैडम ये वीडियो डिलीट मत कीजिएगा, हम इस बार आर एस का, आर एस की एग्ज़ाम दे रहे हैं, जब हमारे इंटरव्यू होंगे तो ये काम आएंगे, हमारे भी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं। तो ऐसा कोई भी वीडियो डिलीट नहीं होगा, ये चैनल पर रहेंगे। जब भी आपके इंटरव्यू है निश्चित रूप से वीडियो आपकी सहायता करेंगे, क्योंकि इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है आर एस के में, ये हमें बहुत कम जगह से देखने को मिलता है। तो ये एग्जैक्ट जो मेंबर्स पूछ रहे हैं वही आपके सामने आ रहा है, तो निश्चित रूप से आपके आगे भी सहायता करने वाले हैं। तो वीडियो ऐसे ही रहेंगे, प्लेलिस्ट में जाके आप कभी भी चेक कर सकेंगे। बाकी वीडियो अच्छा देखने के लिए थैंक यू सो मच।